आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें। आज हम करने जा रहे हैं हमारी सातवीं क्लास की विज्ञान की वर्कशीट, जिसका नंबर है तेरह। आज की तारीख है 13 नवंबर। आपको याद होगा कि अब तक हम बहुत सारी चीज़ें जान चुके हैं, सीख चुके हैं और आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसी से जुड़ा हुआ है मृदा में पोषकों की पुनः पूर्ति। की मृदा से हमने अब तक पढ़ा कि किस तरह से पेड़ अपना भोजन बनाते हैं, मृदा से पोषक तत्व लेते हैं। तो मृदा के अंदर पोषकों की दोबारा से पूर्ति कैसे होती है, क्योंकि अगर मृदा से पोषक तत्व लिए जा रहे हैं तो फिर बाद में जब पेड़ों को या पौधों को पोषकों की ज़रूरत है तो दोबारा से कैसे मिलेंगे, क्योंकि वो उन्होंने ले लिए तो और कहाँ से आएंगे। तो चलो सीखते हैं कुछ खास बातें और देखते हैं। राधिका जब अपने निकट के फसल की खेत में भ्रमण कर रही थी, यानी कि घूम रही थी, तो उसने देखा कि किसान खेतों में खाद डाल रहे थे और बगीचे में भी उसने अपने मालिक को ऐसा करते हुए देखा है। लॉन और गमलों में खाद का उपयोग कर रहे होते हैं वो। अब वो सोच में पड़ गई कि वो खेतों में क्यों कुछ डाल रहे हैं और क्यों माली खाद डालता है। तो अब बढ़ते हैं इसी संदर्भ में आगे की ओर कि उर्वरक है क्या और खाद है क्या, क्योंकि अभी हमने उर्वरक और खाद के बारे में पढ़ा कि किसान उर्वरक डालते हैं, खाद डालते हैं, माली भी खाद डालता है। तो उर्वरक होता है रासायनिक पदार्थ जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। मुख्य रूप से इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होते हैं मुख्य रूप से। इसका मतलब अन्य भी होते हैं पोषक तत्व। तो उर्वरक रासायनिक हैं और जो खाद होता है वो जैविक होता है। तो इसका मुख्य अंतर क्या है? रसायन, यानी कि इसे हम उर्वरकों को हम बनाते हैं और खाद जैविक होते हैं। वैसे खाद को बनाने के लिए भी हम आ, हम हम बना सकते हैं और हम बनाते भी हैं, और आ, लेकिन खास बात यह कि ये जैविक होते हैं, ये केमिकल्स नहीं होते इसमें। तो जो पौधे आ, होते हैं जो पौधों अवशेष और पशुओं के गोबर से प्राप्त होते हैं तथा पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। तो ये नेचुरल चीज़ों से बनते हैं। अगर आसान भाषा में अगर आप समझना चाहें कि खाद नेचुरल चीज़ों से बन जाता है, जिसमें पौधे, पुराने पौधों के अवशेष हो सकते हैं, काटने, जैसे फसल काटते हैं तो ऊपर से फसल काटी जाती है और नीचे तो उसके डंठल बच जाते हैं, तो जुताई जब खेत की की जाती है तो वो फिर दोबारा से ज़मीन में मिल जाते हैं। और पशुओं के गोबर से भी जैविक खाद बनता है। तो ये हो गई इतनी सी बात उर्वरक और खाद की कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। अब बढ़ते हैं आगे कि खाद की ज़रूरत पौधों को है ही क्यों। तो पौधों को ज़रूरत इसलिए है, जिस तरह से हमें पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है पौधों को भी होती है। तो पौधे यानी कि पादप अपनी वृद्धि और विकास, स्वस्थ विकास अच्छे से उनका होता रहे, इसके लिए वो ज़मीन से, मिट्टी से यानी कि मृदा से खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं, मतलब लेते हैं, सोखते हैं। अतः मृदा में इनकी मात्रा लगातार कम होती जाती है। किन की मात्रा कम हो जाती है? मृदा में यानी कि मिट्टी में पोषक तत्वों की मात्रा कम हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि पेड़ लगातार, पौधे लगातार उसे लेते हैं। क्यों लेते हैं? ताकि अपना उनका अच्छा विकास हो सके और वो स्वस्थ रहें।
फिर हम बात कर रहे हैं खाद, उर्वरक एवं खाद में क्या चीज़ें अभी अभी हमने पढ़ी थी कि इसमें मुख्य चीज़ें होती हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। और ये वो मुख्य चीज़ें हैं जो पादप के लिए पोषक तत्व हैं। मुख्य पोषक तत्व पादप के लिए कौन-कौन से होते हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। मृदा को इन पोषक तत्वों से समृद्ध करने के लिए ही, मतलब मिट्टी में ये समृद्ध, मतलब उन, उसमें ये पोषक तत्व बने रहें ज़्यादा मात्रा में, अच्छी मात्रा में, इसीलिए उसमें उर्वरक और खाद मिलाने की ज़रूरत पड़ती है। किसमें ज़रूरत पड़ती है? मिट्टी में मिलाने की। तो पौधों को सभी पादप पोषकों में से नाइट्रोजन की अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। तो ये खास बात है जो आपको ध्यान रखनी है कि पौधों को सबसे ज़्यादा कौन सा पोषक तत्व चाहिए होता है, तो वो उन्हें चाहिए होता है नाइट्रोजन। यद्यपि वायु में नाइट्रोजन गैस प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, लेकिन पौधे इसे सीधे उपयोग नहीं कर सकते। पौधे नाइट्रोजन को विलय रूप में अवशोषित कर सकते हैं। विलय मतलब उसको घुल जाए, वो विलय हो जाए, मिल जाए किसी चीज में, तब वो उसको अवशोषित कर सकते हैं, सीधे नहीं ले सकते। तो देखते हैं कि इसका क्या तरीका है। तो एक राइजोबियम नाम का जीवाणु होता है जो चना, मटर, मूंग जैसी जो फलीदार पौधे होते हैं, आपको पता है ना, चने की फली होती है, मूंग की फली होती है, मटर की फली होती है। मटर की फली तो आपने देखी ही होगी, घर में मटर आती है तो फली होती है। और भी आपने से और फल फलीदार बहुत सारी सब्जियां या चीज़ों को देखा होगा। तो इनकी जड़ों में राइजोबियम नाम का जीवाणु होता है और ये क्या करता है, वायुमंडल से नाइट्रोजन लेता है और उसे विलय कर लेता है और उसके बाद जो पौधे होते हैं वो नाइट्रोजन का उपयोग कर पाते हैं और मिट्टी में भी इस तरीके से नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है। इसलिए किसान अक्सर अपने खेतों में फलीदार पौधे लगाते हैं ताकि जमीन में नाइट्रोजन की मात्रा पूरी हो जाए या बढ़ जाए। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। अधिकतर दालें फलीदार पादपों से प्राप्त होती हैं। आपको पता है जितनी दालें हैं उनमें से ज़्यादातर सभी दालें जो है वो फलीदार होती हैं। जैसे मैंने कहा मूंग की फली होती है। इसी तरीके से राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता, इसीलिए ये इन फलीदार पौधों की जड़ों में रहता है। और ये क्या करता है, फलीदार पौधे राइजोबियम जीवाणु को जिंदा रहने के लिए पोषक तत्व या खाना पूरा देते हैं और राइजोबियम जो है वो फलीदार पौधों को जिंदा रहने के लिए नाइट्रोजन उनको लेने के लिए हेल्प करता है। तो ये आपस में एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, ये आपस में एक दूसरे को खाना और जगह दे रहे हैं। मतलब जैसे फलीदार पौधे राइजोबियम को अपनी जड़ों में रहने के लिए जगह दे रहे हैं और राइजोबियम उन्हें खाना खाने, खाना बनाने के लिए नाइट्रोजन उपलब्ध करा रहा है। तो इस तरीके से जो आपस में भोजन और आश्रय दिया लिया जाता है, इसे कहते हैं सहजीवी संबंध। क्या? सहजीवी संबंध। अगर सहजीवी संबंध की परिभाषा देखें तो दो जीवों के मध्य संबंध जिसमें दोनों जीव आपस में आवास यानी रहने की जगह और पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं तो उसे कहते हैं सहजीवी संबंध। तो चलो अब बढ़ जाते हैं आगे की तरफ। देखो आज हमने क्या सीखा, जरा पढ़ें और जानें। तो ये प्रश्न उत्तर करने से पहले मैं आपको त्योहारों की बधाइयां तो दे दूं। बहुत सारे त्योहार आ गए हैं, आपको धनतेरस की, छोटी दिवाली की, बड़ी दिवाली की, गोवर्धन पूजा की और भैया दूज की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आपको तो याद ही है, दिवाली जैसे त्योहारों पर हमें ढेर सारे गिफ्ट हम हमें मिलते हैं और हम दूसरों को देते हैं। तो मैं तो आपको एज अ गिफ्ट रोज ही वीडियो देती ही हूँ, लेकिन अब मैं आपसे एक छोटा सा गिफ्ट चाहती हूँ और वो ये कि आपको बहुत अधिक कुछ नहीं करना, आपकी वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब का रेड कलर का निशान है उसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। आप अपनी टीचर को इतना सा गिफ्ट तो कर ही सकते हैं, उसके चैनल को सब्सक्राइब। तो आपको सिर्फ इतना ही करना है, आपकी वीडियो के नीचे रेड कलर का निशान है उसे सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर उसे क्लिक कर दीजिए, कलर चेंज हो गया मतलब चैनल सब्सक्राइब हो गया। और चैनल को सिर्फ एक ही बार सब्सक्राइब करना होता है। और हमेशा की तरह वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, लेकिन सब्सक्राइब तो जरूर ही कर दें। तो अब करते हैं प्रश्न उत्तर। सबसे पहला प्रश्न हमसे पूछा है उर्वरक और खाद में अंतर बता दो। दूसरा में इन्होंने हमसे तीन पोषक तत्वों के नाम पूछे हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जो हमने पढ़े थे, सहजीवी संबंध जो हमने अभी भी पढ़ा, और पादपों में उर्वरक और खाद की आवश्यकता क्यों होती है ये हमें बताना है। तो चलो ये हमने प्रश्न पढ़ लिए हैं, अब जल्दी से इनके उत्तर भी कर देते हैं। तो उत्तर नंबर एक, वहां से प्रश्न लिखकर आप इस उत्तर को लिखेंगे, उर्वरक की हेडिंग डालेंगे और उर्वरक की हेडिंग डालने के बाद ये लिखेंगे, और चाहे तो आप ऐसे ही दो डिवीजन करके दोनों को लिख दीजिए, दोनों के दोनों पहले का आंसर हो गया। दूसरे में आप भरेंगे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। फिर तीसरा सवाल इन्होंने हमसे कहा था सहजीवी संबंध क्या होता है, तो दो, दो जीवों का मध्य संबंध जिसमें जीव और आवास पोषण के लिए परस्पर लाभान्वित होते हैं उसे सहजीवी संबंध कहते हैं। फिर चौथा चौथा प्रश्न था पादपों को खाद और उर्वरकों की आवश्यकता क्यों होती है, तो वो होती है वृद्धि और अच्छे स्वस्थ विकास के लिए। तो ये थी आज की अच्छी सी प्यारी सी छोटी सी मोटी सी वर्कशीट, और हम फिर मिलते हैं ऐसी ही वर्कशीट्स के साथ, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। स्वस्थ रहें, खुश रहें, नमस्कार और धन्यवाद।